एक आठ साल के बच्चे की मा मर जाती है एक दिन उसके पापा ने पूछा कि बेटा तुझे अपनी नई मा और मरी हुई मा में क्या फर्क लगा तो वो लड़का बोड़ा माना बड़ा हूं तनहा खड़ा हूं कैसे जियूँगा यूँ जो चोड़ा चुपना रहो तुम कुछ तो कहो तुम अच्छा चलो पिर डाट लो थोड़ा मेरी नई मा सची है और मरी हुई मा जूटी थी ये सुनके उस आदमे को जटका सा लगा और वो बोला क्यों बेटा ऐसा क्यों लगता है जिसने तुझे जन दिया वो जूटी और कल आई वी मा सची क्यों लगती है लड़का बोला जब मैं मस्ती करता था तब मा कहती थी अगर तु इसी तरह मस्ती करेगा तो तुझे खाना नहीं दोंगी मैं फिर भी बहुत मस्ती करता हूँ और वो मुझे पूरे गाउं से ढून कर लाती अपने पास बैठा कर अपने हाथों से खाना खिलाती थी और ये नई मा कहती है अगर तु इसी तरह मस्ती करेगा तो तुझे खाना नहीं दोंगी और सच में उसने आज मुझे तीन दिन से खाना नहीं दिया दोस्तों मा तब भी रोती थी जब बेटा पेट में लात मारता था मा तब भी रोती थी जब बेटा गिर जाता था मा तब भी रोती थी जब बेटा भुखार या सरदी में तड़ता था मां तब भी रोती थी जब बेटा खाना नहीं खाता था और मां आज भी रोती है जब बेटा खाना नहीं देता दोस्तों वो भी क्या दिन थे मम्मी की गोद और पापा के कंधे न पैसे की सोच न लाइफ के फंडे न कल की चिंता न फ्यूचर के सपने अब कल की है फिक्र और अधूर है सपने मुड कर देखा तो बहुत दूर है अपने मन्जिलों को ढूनते कहां खो गए हम आखिर इतने बड़े क्यों हो गए हम दिन बर काम के बाद पापा पूछते हैं कि कितना कम रहा वाइफ पुछेगी कितना बचाया बेटा पुछेगा क्या लाए लेकिन मा ही पुछेगी बेटा कुछ खाया अगर आप फ्री हो तो इस मेसेज को इतना फैलाओ जितना आप अपने मा से प्यार करते हो एक मैसेज मा के नाओ लव यू मा, लव यू लव यू लव यू मा थैंक्यू फ्रेंड्स